Welcome to our channel Civil Inside. तो आज हम करेंगे डीसीएस का एक नया topic design of water tanks. तो इस पे पूरी सीरीज बनेगी क्योंकि इसमें तीन तरह के होते हैं, circular tank, rectangular tank and Intze tank. तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो, जैसे कि आपने टाइटल में देख लिया कि आज हम करेंगे सर्कुलर टैंक, जिसमें circular tank with a flexible joint between floor and wall. तो देखो, पहले तो मैं आपको ये चीज बताया, तो देखो कि ना हमारे टैंक्स ना तीन तरह के होते हैं, मतलब कि तीन रिक्वायरमेंट्स में हमारे बनते हैं। कौन से कौन से, देखो सबसे पहले आती है हमारी tank resting on ground, resting on ground हो जाता है एक हमारा, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है अंडरग्राउंड, एक टैंक हमारा अंडरग्राउंड आ जाता है। और एक थर्ड आया था हमारा एलिवेटेड, ठीक है, एलिवेटेड जो कि हमारा हवा में होता है थोड़ा, जिसके हम कॉलम्स लगा के ऐसे उसको एलिवेटेड में दिखाते हैं। तो ऐसे तीन तरह भी हमारे तीन तरह के डिजाइन होते हैं। कैसे, रेस्टिंग ऑन ग्राउंड और अंडरग्राउंड में ना तो हमारे सर्कुलर टैंक और रेक्टेंगुलर टैंक आ जाता है, लेकिन जो हमारा एलिवेटेड टैंक्स होते हैं ना उसमें हमारा इंजी टैंक आ जाता है। तो ये हम सारे एक एक करके पढ़ेंगे, लेकिन आपने टाइटल में देखा कि circular tank with a flexible joint between floor and wall, तो हम वो डिजाइन करेंगे। और ऊपर सर्कुलर टैंक और भी होता है, एक रिजिड जॉइंट में भी होता है। ये हमारा Flexible Joint हो गया और ये हमारा रिजिड जॉइंट हो गया, ठीक है। आज हम फ्लेक्सिबल करेंगे, इसका एक ही मेथड है, लेकिन जो हमारा रिजिड जॉइंट है ना उसमें हमारे तीन मेथड हो जाते हैं। कौन सा, mister H Carpenter's method, approximate method and IS code method. तो सबसे ज्यादा हमारा आईएस कोड मेथड यूज होता है, लेकिन सारे इजी है और सब में अलग अलग फॉर्मुलाज है। तो, तो सबसे पहले मैं सबके फॉर्मुलाज बताऊंगा, उसके बाद हम डिजाइन शुरू करेंगे। तो देखो ये आ गया हमारा फॉर्मूला। तो देखो फॉर्मूला से पहले मैं आपको बताता हूँ, आपके ऊपर ना दो इमेज आ जाएंगी। कौन सी कौन सी, एक आएगी हमारी permissible stress in concrete and steel reinforcement. तो ये दो इमेज होंगी, इनकी वैल्यूज हमें यूज पड़ेंगे। तो आप ये टेबल देख सकते हैं, आपको आप स्क्रीनशॉट खींच के रखना चाहते हो स्क्रीनशॉट खींच के रख लो, नहीं तो कहीं नोट करके रख लो। वैसे तो ये आपको मिल जाएगा I S code three three seven zero में, ठीक है। उसमें पार्ट वन पे आपको सारी वैल्यूज मिल जाएंगी, लेकिन मैंने एक बुक से लिया तो मैंने बुक की आपको ऊपर फोटोज प्रोवाइड कर दी है। तो देखो अब आता है हमारा फॉर्मूला। देखो due to the flexible joint at base the tank wall is subjected to only hoop tension. तो अकेली हुप टेंशन होगी इसमें और कोई भी हमारे इसमें नहीं लगेगी, ठीक है। जैसे हमारा कोई कैंटिलीवर एक्शन नहीं आएगा या कोई भी और अलग से फोर्स नहीं लगे, सिर्फ हमारी हुप टेंशन होगी। तो देखो इससे पहले मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूँ। देखो डिजाइन ऑफ जब हमारा सर्कुलर टैंक आता है ना, इसका मतलब ये नहीं होता कि जैसे हमने रिंग बीम में पढ़ा था कि आपने एक रिंग बीम डिजाइन करी, जैसे हमने डोम में करा था, तो ऐसे आप नीचे नीचे लेयर लेयरिंग कर दोगे तो उससे हमारा सर्कुलर टैंक डिजाइन हो जाए, ऐसा नहीं होता। इसमें बखूबा हमें पूरे इसकी वॉल्स डिजाइन करनी पड़ेंगी, इसकी वॉल डिजाइन करेंगे, फिर हमारा इसका बेस डिजाइन होगा, ठीक है। तो ऐसे नहीं है कि एक रिंग बीम डिजाइन करी और ऐसे हमने लेयरिंग करते हुए सर्कुलर टैंक हो गया। ये मैं आपको बस एक बताना चाहता था कि ऐसा नहीं होता डिजाइन। तो देखो अब सबसे पहले हमारे देखो ये फॉर्मुलाज हर एक के अलग अलग आते हैं, कहीं पे रिपीट भी हो सकते हैं क्योंकि अलग से भी हम आगे करेंगे ना, तीन मेथड हमारे हो रहा है रिजिड बेस में, तो जरूरी नहीं कि ये फॉर्मूला सिर्फ इसी के लिए आगे भी हमारे यूज हो सकते हैं। तो देखो सबसे पहले आता है hoop tension at any depth H metre below top is given by. तो हुप टेंशन कोई भी डेप्थ पे हमारा क्या फॉर्मूला बनता है, देखो half into W into H into D. देखो यहाँ पे डब्ल्यू क्या है, देखो सबसे पहले मैं डब्ल्यू बताता हूँ आपको क्या है, weight of water in kilometre per metre cube. तो देखो वैसे तो आपको पता है स्पेसिफिक वेट ऑफ वाटर हमारा यहाँ पे क्या आता है, नाइन पॉइंट एट वन होता है, लेकिन हम अप्रॉक्स टेन लेके चलेंगे हर कहीं, ठीक है? नाइन पॉइंट एट वन होता है, लेकिन हम टेन लेके चलेंगे। और एच हमारा तो देखो वही होता है कि हाइट देखो at any depth H metre below तो एनी डेप्थ कोई भी डेप्थ हमारी हो सकती है। डी हमारे यहाँ पे डायमीटर ऑफ़ द टैंक होगा, ठीक है? अब देखो next its value will be maximum at base of wall and is given by तो हमारी हुप टेंशन की जो हमारी फोर्स मतलब की जो वैल्यू है, वो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम कहाँ पे होगी? एट बेस ऑफ़ वॉल होगी, ठीक है? बेस ऑफ़ वॉल जैसे बेस हो, जैसे ये हमारे वॉल है तो इसका ये जो बेस होएगा ना हमारा Rigid Base तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा हुप टेंशन होगी, क्योंकि हमारा Flexible Joint की वजह से तो हमारी हुप टेंशन आ रही है तो हमारी बेस पे सबसे ज़्यादा होगी। तो उसका क्या होता है देखो हाफ़ इंटू डब्ल्यू हमारा स्पेसिफिक वेट ऑफ़ वाटर हो जाएगा एच हमारा अब height of water in tank हो जाएगी, ठीक है ना? ये नहीं कि अब सिंपल एच हमारी जो छोटी सी रहेगी, जो भी कोई भी एनी डेप्थ अब ये पूरी एच ये वाली एच हो जाएगी अब हमारी, ठीक है? Height of water in tank और डी हमारा डायमीटर देगा। नेक्स्ट आता देखो area of hoop reinforcement per metre height at the base of wall is given by तो एरिया ऑफ़ हुप रिइंफोर्समेंट से भी आप याद कर सकते हो एरिया ऑफ़ हुप रिइंफोर्समेंट ये आगे भी हमें बहुत काम आएगा, जो हम रिजिड जॉइंट पे भी हमारा डिज़ाइन करेंगे हमारा सर्कुलर टैंक तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एटी हमारे यहाँ पे क्या आएगा टी बाय सिग्मा एस तो देखो सिग्मा एस यहाँ पे देखो permissible stress in steel in direct tension ठीक, यहाँ पे देखो वैसे तो मेरा जो क्वेश्चन है ना, उसमें हमारा एम ट्वेंटी यूज़ होता है तो उसके लिए वैसे इसमें एम ट्वेंटी की बात नहीं होती, इसमें जो हमारी थिकनेस आती है ना, वो लेस देन हमारी वन फिफ्टी आएगी कुछ, या वन फिफ्टी आएगी तो उसमें हमारी क्या आएगी वन वन फाइव हमारी वैल्यू यूज़ होएगी। तो वो जो मैंने आपको टेबल अभी यहाँ पे दोबारा से एक बार फ्लैश हो जाएगा वो टेबल ऊपर स्क्रीन पे तो आप उस पर देख सकते हैं कि आराम से हमारा वन वन फाइव भी एक वैल्यू है, जहाँ पे हमारी बताता है कि टेंशन में आपका ये आता है। तो देखो वन वन फाइव भी हमारी permissible stress in steel reinforcement हमारी आती है तो ये स्ट्रेस का यहाँ पे फॉर्मूला रहेगा। ठीक है, और ये टेंशन हमारी टोटल टेंशन जो हमारी आती है इट्स वैल्यू भी मैक्सिमम ठीक है मैक्सिमम हमारी यहाँ पे आ जाती है। तो ये पूरे एक तीन फॉर्मूला आते हैं, बस इन तीन फॉर्मूला में हमारा फटाफट से डिज़ाइन हो जाएगा। कोई ज्यादा वीडियो नहीं बनेगी, तकरीबन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स की बनेगी, क्योंकि सबसे ईजीएस्ट टॉपिक है ये हमारा Water Tanks का। और अब इसके बाद और फॉर्मूला देखते थे, और फॉर्मूला इसका बस एक चीज का रह गया, कौन सा हमारा थिकनेस ऑफ वॉल का। देखो थिकनेस ऑफ वॉल में क्या है, देखो तीन तरह के होते हैं। वैसे परमिसिबल लिमिट्स वैसे हमारा मायने नहीं रखता, मतलब कि मायने का मतलब ये कि हम ये यूज नहीं करते ज्यादा, लेकिन मैं इसमें यूज करूँगा। और हमारा एक एम्पेरिकल फॉर्मूला होता है और नॉट लेस देन 150 mm। तो पहले मैं बताता हूँ कि 150 mm से हमारी कम कभी थिकनेस हो ही नहीं सकती। अगर आपके डिजाइन में कभी 150 से कम आती है तो आप हमेशा 150 लोगे, इससे कम आप ले ही नहीं सकते। मोर देन आती है तो वेल एंड गुड, लेकिन आप 150 से कम नहीं ले सकते, ठीक है। अब हमारा आता है परमिसिबल लिमिट्स। देखो परमिसिबल लिमिट्स हमारा देखो क्या होता है, सिग्मा सी टी इसके लिए टी बाय टी, टी यहाँ पे थिकनेस है और यहाँ पे हमारी हुप टेंशन है, into thousand plus M minus one A T. M हमारे यहाँ पे देखो क्या है, मॉडुलर रेशियो, टी हमारे यहाँ पे थिकनेस ऑफ वॉल है, ए टी हमारे क्या एरिया ऑफ स्टील है, जो कि हमने यहाँ से अपने लास्ट फॉर्मूला से निकाला था, इससे निकालेंगे जो हम। और हमारे यहाँ पे ये टी इंटू थाउजेंड क्या हमारा देखो एरिया ऑफ कंक्रीट है एक तरह का, टी इंटू थाउजेंड यहाँ पे जो हमारी ब्रेथ है, बी आपको हमेशा पता है कि हम हमेशा थाउजेंड एम एम हमारा यूनिवर्सल है, हम ये लेके चलते हैं, और टी हमारी ये थिकनेस हो जाएगी, ठीक है। तो टी इंटू थाउजेंड ये हमारा ऐसे आ जाएगा, where sigma C T is equal to permissible tensile stress. तो ये हमारा कंक्रीट का होगा। तो आप देख सकते हैं जो हमने मैंने पहले आपको प्रोवाइड करवाई थी इमेज, उसमें हमारा क्या लिखा हुआ है एम ट्वेंटी के लिए, तो वैसे हमारा क्या है 1.5 सॉरी 1.2 आता है हमारा M20 के लिए। तो वैसे मैंने आपको सब प्रोवाइड कर दिया M twenty M twenty five M M thirty तो आप देख सकते हो उस पर। तो देखो उसके बाद नेक्स्ट क्या आता है हमारा एम्पेरिकल फॉर्मूला। देखो एम्पेरिकल फॉर्मूला हमारा क्या होता है, T thickness is equal to thirty H plus fifty M. यहाँ पे एच हमारी क्या है, देखो हाइट हो जाएगी, ठीक है, टोटल हाइट ऑफ वाटर हो जाएगी यहाँ पे, टोटल हाइट ऑफ वाटर, ठीक है, जो हमें क्वेश्चन में गिवन होगी। तो टी हमारे यहाँ आएगा thirty H plus fifty M, ठीक है। अब देखो इन दोनों को अगर हम करते हैं, वैसे तो मैं यहाँ पे यूज करूंगा, लेकिन जब हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे ना जिसमें हमारा रिजिड जॉइंट होएगा, तो उसमें मैं एज अ चेक लेता हूँ ये वाली चीज, लेकिन इसमें हम डिराइव करेंगे हमारी थिकनेस क्या आती है। तो देखो अब ये हमारा ये ऐसे हो गया। अब देखो अगर इनमें थिकनेस हमारी आती है 150 से कम तो, तो हम ले लेंगे 150 mm और हम आगे अपना डिजाइन करेंगे। लेकिन अगर आपकी 150 से ज्यादा आती है तो आप ये वाली चीज तो भूल ही जाओ और बस इनमें से जोन सी ज्यादा आगे इन दोनों में से तो वो ले लो, ठीक है ना। तो मतलब कि अगर आपके समझो इसमें आती है हमारी कुछ 170 और अगर आप इसकी आती है 180 तो आप 180 ले लो, परफेक्ट है। आप 170 लेना चाहते हो फिर भी ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई भी ले सकता है, क्योंकि डिजाइन होता ही सिर्फ अजम्पशंस पे है सारा, ये नहीं है कि हमेशा हमें एग्जैक्ट वैल्यू लेनी होती है। तो ये हमारे पूरे फॉर्मुलाज थे, एक ये हमारे थिकनेस ऑफ Wall का और हमारे तीन ये वाले फॉर्मुलाज। तो इनसे करके हम एक क्वेश्चन करते हैं तो उससे आपको और अच्छे से क्लियर होगा हमारा design of circular water tank with flexible joint. तो देखो ये आ गया हमारा क्वेश्चन। हम क्वेश्चन करते हैं, देखो design a circular water tank for a storage capacity of three lakh sixty thousand litres with depth of water to be three metre. The joint between the wall and the floor of the tank is not monolithic. तो मोनोलिथिक का मतलब ही होता है रिजिड, तो इन्होंने कहा नॉट मोनोलिथिक, तो मतलब कि हमारा Flexible Joint हो गया। तो देखो वैसे फ्लेक्सिबल रिजिड तो वैसे नॉर्मली वर्ड हो गया, लेकिन मैंने इसने तभी यहाँ पे डाला मोनोलिथिक कि आपको पता चल जाएगा, कहीं आपको एग्जाम में आ जाए तो आपको यही ना समझ आए कि भाई ये कौन सा फ्लेक्सिबल है या फिर रिजिड है। The tank is to be rest at ground level, adopt M twenty grade of concrete. तो M20 ग्रेड हमें कंक्रीट का दिया हुआ है। तो देखो इसमें आप कुछ गिवन वगैरह लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, आप सिंपल सीधा शुरू कर सकते हैं। और शुरू करने से पहले मैं ये भी बता दूं, ये हमारा वर्किंग स्ट्रेस मेथड पे हमारा सॉल्व होता है, ठीक है। I S four five six पे नहीं होता, तो वर्किंग स्ट्रेस मेथड में होता है। इसका I S code हमारा मोस्टली थ्री थ्री सेवन जीरो हमारा यहाँ पे यूज होता है। तो आप वहां पे गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं अपना I S code three three seven zero. तो देखो अब हम ये शुरू करते हैं। तो देखो solution, required capacity of tank, हमारे देखो रिक्वायर्ड कैपेसिटी ऑफ टैंक हमें ये दी हुई है कि हमें इतनी, इतनी लीटर्स के लिए हमें डिजाइन करना है, ठीक है, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। अब लीटर्स को हम मीटर क्यूब पे कर लेते हैं तो वॉल्यूम आ जाएगा, तो वॉल्यूम ऑफ टैंक हम वॉल्यूम में कन्वर्ट कर रहे थे, तो वॉल्यूम ऑफ टैंक हमारा क्या आ जाएगा, इसको मतलब कि पूरी वैल्यू को डिवाइडेड बाय थाउजेंड करेंगे तो थ्री सिक्सटी मीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है, ये हमारी पूरी वॉल्यूम ऑफ टैंक आ गई। तो उसके बाद देखो since the depth of water in the tank is three metre, floor area of the tank is, तो फ्लोर एरिया निकालेंगे, तो वॉल्यूम है और वहां से एक हमने डायमेंशन निकाल दी हमने हाइट की, तो डिवाइड कर देंगे हम, डेप्थ हमारी H of water in the tank is three metre, तो थ्री मीटर हमने यहाँ पे डिवाइड कर दिया तो हमारी वन ट्वेंटी मीटर स्क्वायर आ गई, ठीक है, मीटर स्क्वायर। अभी हम मीटर्स में चल रहे हैं, हम कोई एम एम में नहीं गए, ये मीटर स्क्वायर है, तो ये हमारी एरिया आ गई, ठीक है, floor area of the tank आ गया। अब देखो let D be the internal diameter of the tank, तो आपको पता है कि हमें यार डायमीटर तो जरूरत है, क्योंकि फॉर्मूलाज आपने देख चुके हैं पहले भी आप कि उसमें हमें डायमीटर की जरूरत है, तो हम यहाँ पे डायमीटर ही निकालते हैं, इससे हमारा सिर्फ डायमीटर ही निकलना है। Let D be the internal diameter of the tank, तो एरिया आपको पता है कि होता है पाई आर स्क्वायर होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है ना, सर्कल का, लेकिन हमने आर आपको पता है डी बाई टू होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे वही करा, डी स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा। तो यहाँ से अगर आप वैल्यू सारी डालोगे एरिया की वन ट्वेंटी आ जाएगी, तो आपकी डायमीटर की ट्वेल्व पॉइंट फोर मीटर आ गई। देखो अगर आपको अप्रॉक्स ट्वेल्व भी लेना है तो कोई दिक्कत नहीं, ट्वेल्व पॉइंट फाइव लेना है फिर भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। मतलब कि आप ले सकते हो, अप्रॉक्स वैल्यू ले सकते हो, लेकिन मैंने इसमें नहीं लिया, लेकिन मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में लिया, क्योंकि मैं सब कुछ आपको अपने हर क्वेश्चन में दिखाना चाहता हूँ कि ये ना हो कि एक ही क्वेश्चन में आप सिमट के रह जाओ कि यार क्या मैं ये कर सकता हूँ, क्या मैं ये नहीं कर सकता। तो ये सारे क्वेश्चन अपने ऐसे करता हूँ। देखो फ्लेक्सिबल में आपको ये दिखा दिया, जब मैं रिजिड करूंगा उसमें मैंने क्या करना है, अप्रॉक्स ले लेना ये, ठीक है। तो उसमें ऐसा कोई गलती नहीं होती, सब एजम्पशंस पर है। तो देखो डायमीटर हमारा ट्वेल्व पॉइंट फोर मीटर्स आ गया। तो देखते हैं अब आगे क्या करना है। तो देखो अब आता है maximum hoop tension is given by. तो देखो आपको डायमीटर भी पता है, हाइट भी पता है, और हमारा स्पेसिफिक वेट ऑफ वाटर भी आपको पता है नाइन पॉइंट एट वन है, क्योंकि गिवन नहीं है कोई भी, तो नाइन पॉइंट एट वन है तो हमने अप्रॉक्स टेन ले लिया, ठीक है। आप नाइन पॉइंट एट वन भी ले सकते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो देखो यहाँ पे आपको फॉर्मूला मैंने आपको करवा देता, जो भी ब्लू पेन से लिखा हुआ है एक तरह का फॉर्मूला है जो, या फिर हमारा अजम्पशन है, ठीक है। तो देखो अब T equal to half into W into H into D. तो देखो let weight of water W B हमने टेन ले दिया, टेन किलोमीटर पर मीटर क्यूब। तो यहाँ पे हमने ये सारी वैल्यूज डाली, तो देखो डब्ल्यू की हमारी टेन डल गई, हाइट की हमारी थ्री और डायमीटर मैंने ट्वेल्व पॉइंट फोर ही रखा है। ट्वेल्व पॉइंट फोर से हमारी ये वैल्यू आती है one eight six kilo newton. Kilo newton को हमने कन्वर्ट कर लिया हमने न्यूटन में, तो इंटू टेन पर थ्री हो गया, तो हमारे one eighty six into ten पर थ्री न्यूटन आ गया। तो हमारी मैक्सिमम हुप टेंशन है, मैक्सिमम है, एट एनी डेप्थ नहीं है, मैक्सिमम हुप टेंशन है, ठीक है। मैक्सिमम हुप टेंशन आ गई। तो देखो एरिया ऑफ हुप रिइंफोर्समेंट, तो मैंने कहा था एरिया ऑफ हुप रिइंफोर्समेंट याद कर लो। तो देखो रिइंफोर्समेंट की एरिया क्या आएगी, eight is equal to T by sigma S. देखो अब सिग्मा एस, देखो अब आपको पता है, आपको मैंने टेबल प्रोवाइड कर चुका हूँ, बार बार ऊपर फ्लैश नहीं होगा क्योंकि नहीं तो बहुत ही हॉच पॉच सी वीडियो भी बन जाएगी, मतलब कि बार बार कुछ आ रहा है आपके ऊपर तो आपको भी थोड़ा कंसंट्रेशन लूज हो जाएगा। तो अब डिजाइन के बीच में आपने पहले देखो, आप रिवाइंड करके दोबारा दे सकते हैं। तो वैसे अब आपने इसमें सारी वैल्यूज डाल दी, तो देखो one eighty six into ten square three newton में लेके आना है इसको, ठीक है, न्यूटन में लेके आना वन वन फाइव हमारे यहाँ पे स्ट्रेस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमारी वैल्यू आ जाएगी पूरा एरिया ऑफ होम रिइंफोर्समेंट की हमारी वैल्यू क्या है one six one seven M M square. तो देखो आपको एक और चीज बताओ ना, यहाँ पे मैंने आपको पहले नहीं बताया कि जो हमारा Flexible Base है ना, जो हमारा Flexible Base के साथ हमारा जो डिजाइन होता है, तो उसमें ना सिर्फ एक फेस पे हमारा डिजाइन होता है, ठीक है, एक फेस की रिइंफोर्समेंट डलती है। लेकिन जब हमारा रिजिड होता है तो रिजिड में हमारा क्या होता है, दो फेस पे रिइंफोर्समेंट डलती है। कैसे, जैसे समझो ये हमारी साइड वॉल है, तो सिर्फ इसमें ऐसे एक, एक फेस पे रिइंफोर्समेंट हमारी डलेगी। अगर आपका रिजिड होता तो आपकी क्या होती, एक हमारी इस तरफ डलती, एक हमारी इसका, ये ऐसे ऐसे डलती फिर हमारी, ठीक है। तो ये आपको मैंने अभी से बता दिया ताकि आपको बाद में कंफ्यूजन ना हो। देखो अब आपने कहा कि using sixteen M M dia hoops, ठीक है। अब आपकी मर्जी, आपने सिक्सटीन एम एम लेना है आप सिक्सटीन एम एम ले लो, टेन लेना है टेन ले सकते हो, ट्वेल्व लेना है आप ट्वेल्व ले सकते हो। तो देखो एरिया ऑफ वन बार यहाँ पे क्या होगा, मतलब area of sixteen M M dia bars का क्या आएगा two zero one M M square, ठीक है। अब आपकी ये एरिया आ गई, तो आपको पता है स्पेसिंग कैसे निकलती है। देखो स्पेसिंग का आपको फॉर्मूला पता है क्या होता है, देखो area of one bar into B डिवाइडेड बाय टोटल एरिया तो टोटल एरिया हमारा यहाँ पे एटी ठीक है? ये आपका फॉर्मूला आ गया स्पेसिंग का, ठीक है? ये आपका थंब रूल है। देखो two zero one into thousand B आपको पता है मैंने थाउज़ेंड करवाया, यहाँ पे अभी आपने वन एरिया वन बार निकाला था टू ज़ीरो वन तो ये आपने निकाला तो देखो अब यहाँ पे डिवाइड बाय हमारा टोटल एरिया one six one seven तो यहाँ से आपका क्या है वन ट्वेंटी फोर तो हमने अप्रॉक्स वन ट्वेंटी ले लिया, ठीक है? हमने वन ट्वेंटी ले लिया क्योंकि यार वहाँ पे प्रैक्टिकल भी देखा जाए, एक सिर्फ़ प्रैक्टिकल नजरिए से देख रहे हैं हम, वैसे ही प्रैक्टिकल कर नहीं रहे, लेकिन हमने प्रैक्टिकल नजरिए से ले लिया कि हमने चलो वन ट्वेंटी लेते हैं ईजी रहेगा वहाँ पे डालना। तो देखो 120 ट्वेंटी mm सेंट्रल सेंटर हमने डाल दिया तो देखो provide 60 mm hoops at the rate 120 mm centre to centre ठीक है? अब देखो ये इसमें क्या मतलब हुआ, देखो जो हमने रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करी है ना हुप्स का मतलब क्या होता है, ये वाली रिइंफोर्समेंट हमने प्रोवाइड कर दी, ठीक है? लेकिन कहाँ पे करिए, देखो मैक्सिमम हुप टेंशन पे करिए मैक्सिमम देखो आपका कहाँ पे है, पूरा आपका थ्री मीटर मतलब कि समझो अगर आपका ये ऐसे बेस है, मैं आपको रिइंफोर्समेंट डिटेल्स दिखाऊँगा लास्ट में, लेकिन सिर्फ़ पहले अभी समझा रहा हूँ कि ये हमने कहाँ प्रोवाइड करी। तो देखो अब आपके ये ऐसे टेबल ये आपका ऐसे वाटर टैंक बन चुका है तो देखो हुप रिइंफोर्समेंट देखो तीन मीटर की है, हम हम इसको एक एक करके डिवाइड कर लेते हैं। देखो ये हमारी वन हो जाएगी टू हो जाएगी और थ्री मतलब कि वन मीटर में आपकी ये पूरी ये रिइंफोर्समेंट है, यहाँ पे ये होएगी और यहाँ पे ये। तो हमने जो अभी निकाली है ना मैक्सिमम हुप टेंशन हमारी यहाँ पे आ रही है, ठीक है, इस जगह पे आ रही है मैक्सिमम हुप रिइंफोर्समेंट तो यहाँ पे हमने ये वाली वैल्यू हमने डाली है, ठीक है, ये वाला हमने यहाँ पे प्रोवाइड करा है। हम कर्टेलमेंट और रिइंफोर्समेंट भी करेंगे, वो हमारे यहाँ पे और यहाँ पे हमारे निकल जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमने सिर्फ़ कहाँ प्रोवाइड करी है, इस यहाँ पे करी है, थ्री मीटर पे करी है, ठीक है ना, ये पूरा हमारे ये इतना एक मीटर में जो हमारे पूरा थ्री मीटर आएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हमने रिइंफोर्समेंट प्रोवाइड करी है और कितनी कर दी टोटल अगर हम दिखाएँ तो प्रोवाइडेड वन सिक्स सेवन फाइव, तो इससे थोड़ी सी ज्यादा ही करना, तो one six seven five M M square. देखते हैं वो आगे क्या होता है। तो देखो अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है थिकनेस ऑफ वॉल, ठीक है। अब थिकनेस ऑफ वॉल निकालते देखो सबसे पहले हमारे तीन क्राइटेरिया थी, परमिसिबल लिमिट्स, इंपेरिकल फॉर्मूला या फिर not less than 150 mm, ठीक है। अब देखो सबसे पहले तो हम करते हैं परमिसिबल लिमिट्स में, देखो क्या होता है, sigma C T equal to T by T into thousand plus M minus one eighty. तो देखो अब इसमें देखो सबसे पहले आपको सिर्फ सब पता है, सिर्फ आपको देखो थिकनेस तो आपको निकालनी है, ठीक है। सिग्मा सी टी आपको पता है कि मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिया था देखो, और सिर्फ यहाँ पे अब एटी भी हमने निकाल लिया, ठीक है, वन सिक्स सेवन फाइव ये जो प्रोवाइडेड है, ठीक है, जो प्रोवाइडेड, ये नहीं कि जो हमने फाइंड करे, प्रोवाइडेड है वन सिक्स सेवन फाइव हमने प्रोवाइडेड करा है। और एम माइनस वन तो देखो एम हमारे यहाँ पे मॉडुलर रेशियो होता है, देखो where M equal to modular ratio, सिर्फ आपको ये नहीं पता, बाकी सब आपको यहाँ पे पता है। देखो एम इक्वल मॉडुलर रेशियो, इसका फॉर्मूला देखो क्या होता है, M equal to eighty by three sigma C B C, और ये आपको कहाँ मिलेगा, अनेक्सर बी पे, B point two point one point two D पे हमारे क्लॉज नंबर है, ठीक है, I S four five six में मिल जाएगा ये, ठीक है। मैं कह रहा था कि थ्री थ्री सेवन जीरो में है, लेकिन इसमें ये वाला फॉर्मूला है, ठीक है, मॉडुलर रेशियो का, ये भी हमारा वर्किंग स्ट्रेस मेथड ही है। आपको बाकी कई जगह मेंशन करने की जरूरत नहीं, आपको ये वैल्यू कहाँ से निकाली, ठीक है, वन पॉइंट टू वगैरह आप लिख सकते हो, I S code three three seven zero part one आप लिख सकते हो, लेकिन ये वाली चीज लिखनी जरूरी है एनेक्सर बी से। तो हम आपको दिखा भी देते हैं कहाँ से आई है। तो देखो हम आ गए एनेक्सर बी पे, ठीक है। अब इन्होंने कहा था क्लॉज नंबर, देखो हम ये आ गए, देखो बी 2.1.2 पे, है ना। अब डी पार्ट पे आते हैं, तो modular ratio M has the value 280 by 3 sigma C B C, where sigma C B is the permissible compressive stress due to bending in concrete in newton per mm square, ठीक है, as specified in table number 21। देखो हमें सारी पता है, ये हमें सिर्फ ये वैल्यू नहीं पता, हम ये भी देख लेते हैं कहाँ पे होगी। देखो ये वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या टेबल नंबर 21 आ गया ना, सिर्फ नेक्स्ट पेज पे है हमारा। देखो पेज नंबर आपको लेना तो 81 है, लास्ट का आपका 80 हो जाएगा। तो देखो एम ट्वेंटी पे देखो बेंडिंग हमारा एम ट्वेंटी पे यहाँ पे क्या आ रहा है, अगर आपको दिख रहा है यहाँ पे मैं दिखाया तो आपको अच्छे से, तो एम ट्वेंटी पे आपकी 7 आ रहा है, ठीक है। एम ट्वेंटी का आपको यहाँ पे 7 आ रहा है ना, तो आप सिंपल आपको यहाँ पे फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है। क्या वैल्यू पुट करनी है, देखो two eighty by three into seven, तो अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो थर्टीन पॉइंट थ्री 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 आता है। तो मॉडुलर रेशियो है, आपको एक स्पेसिफिक वैल्यू से लेनी है, तो मैंने 13 ले दी, ठीक है। तो आपने ऐसे 13 ले दी और 13 ही हर कहीं होता है, आप याद भी कर सकते हो, जरूरी नहीं है हर बार आपको फाइंड करना। तो यहाँ पे 13 हो गया, किसी का 19 होता है, किसी का 11 होता है, तो आप ऐसे याद कर सकते हो। तो अब आपने यहाँ पे वैल्यू डाल दी, तो अब आप देख सकते हैं इसमें सारी वैल्यू डाल दी। सिग्मा सीटी की आपको पता है 1.2 था, तो यहाँ से अगर आप कैलकुलेट करते हो तो आपकी क्या आता है T equal to one three five M M, ठीक है। आपने थिकनेस आ गई, ठीक है, थिकनेस ऑफ Wall, कौन सी थिकनेस, ये जो हमारी ऐसे वॉल होती है ना, तो देखो इसकी थिकनेस आ गई, ठीक है, इसकी थिकनेस है। हमने बेस स्लैब की बात नहीं कर रहे, ठीक है। बेस स्लैब की अगर आपको लेनी है, अगर आपको लेट यही करनी है तो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छी बात है। अगर आपने ये लेना है तो, अगर आपने कोई और भी लेना है आप वो भी ले सकते हो, लेकिन हमने थिकनेस ऑफ Wall निकाली अभी, सिर्फ ये वाली वॉल की निकाली है, ठीक है, वाटर टैंक की वॉल की। तो यहाँ पे वन थर्टी फाइव एम एम आ गई, लेकिन हमारी not less than one fifty M M, तो मतलब कि ये वाला क्राइटेरिया तो गलत ही हो गया, ठीक है। मतलब कि हम इससे तो ये वाली तो हम ले ही नहीं सकते। अब हमारा आता है इंपीरिकल फॉर्मूला, तो इंपीरिकल फॉर्मूला से भी देख लेते हैं। तो T is equal to thirty H plus fifty M M, तो आपका ये वाली वैल्यू दी। देखो हाइट हमें 3 दी हुई थी, thirty into three plus fifty, तो ये ninety plus fifty one forty हो गया। तो वन फोर्टी भी वन फिफ्टी से कम ही है, इससे ज्यादा हो गया लेकिन इससे कम है, तो मतलब ये भी गलत। तो therefore hence dog thickness of wall one fifty M M. तो हमारे ये जो वाटर टैंक की होती है वॉल, ये हमारी यूनिवर्सली आ रही है, मतलब कि जो हमारे कोड में कहते हैं कि वन फिफ्टी एम एम लो, तो हमने वन फिफ्टी एम एम ही हमने ले दी, ठीक है। अब थिकनेस ऑफ Wall भी आ गई, तो देखते हैं अब आगे क्या करना है। तो देखो अब आता है कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट। तो कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट में भी देख लेते हैं कैसे। देखो कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट का मतलब हुआ कि हर मीटर पे आपने कितने कितने दे रहे हो, ठीक है। मतलब जैसे कि वैसे ज-, जैसा मैं अगर आपको देसी मेथड से बताऊं कि कितने मीटर पे आप कितनी रेनफोर्समेंट दे रहे हो। देखो जैसे कि अगर मैं आपको ऐसे डिवाइड करूँ, हमारा 3 मीटर था, ठीक है, ये पूरा 1, ये हमारा पूरा 2 मीटर और ये हमारा 3, 3 भी हमने फाइंड कर चुके हैं जो हमने पहले करी थी, ठीक है, जो, जो हमने मैक्सिमम हुप टेंशन करी थी तो उससे हमने कर दी, ठीक है। अब हम 2 पे भी देखें, 1 पे भी देखें, ठीक है। कर्टेलमेंट ऑफ रेनफोर्समेंट अब देखते हैं। देखो 80 required at a depth of 2 metre below top, तो 2 मीटर हमारी ये वाली जगह होगी, ठीक है, ये वाली जगह पे हम फाइंड करते हैं। Value of hoop tension at this depth, तो मैंने कहा था ना एक स्पेसिफिक डेप्थ पे हमारा फॉर्मूला सेम रहता है, सिर्फ हमारी हाइट बदल जाती है। हाइट पहले हमारी 3 थी, अब हमारी यहाँ पे क्या होगी 2 हो जाएगी, ठीक है। तो हमने यहाँ पे 2 तभी ली हुई है, तो यहाँ पे हमारी 2 होगी। तो देखो हमारा क्या है टी वन हमारे यहाँ पे क्या आता है वैल्यू ऑफ हुप टेंशन, यहाँ पे हमारी कितनी टेंशन आ रही होगी हुप टेंशन, तो वो आ रही है हमारी 124 किलो न्यूटन। तो 124 किलो न्यूटन का हमने कितना कर लिया 124 इंटू टेन रेस टू पर थ्री न्यूटन में कर लिया, ठीक है। अब सेम सिंपल प्रोसीजर है यहाँ पे, अगर मैं आपको ये ना भी समझाऊँ ना, सिर्फ आपको ये छोड़ दूं ऐसे, फिर भी आप समझ जाओगे, क्योंकि मैंने पहले से आपके सारा करवा दिया है। देखो अब eighty area of steel at two metre below, two metre below top क्या आएगी, one twenty four into ten to three by one one five, वही हमारी permissible stress of concrete, sorry steel का, तो one zero seven eight M M square, ठीक है। अब आपका ये भी आ गया, तो इसमें एक ही फेस है तो इसको डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब हम रिजिड में करते हैं तो उसके दो फेज हो जाते हैं, दो फेज में रिइंफोर्समेंट करनी पड़ती है, तो डिवाइड बाय टू हो जाती है सारी एरिया। देखो spacing of sixteen M M dia bar तुम्हारी देखो यहाँ पे क्या आ जाएगी, सिंपल वही वाला formula, area of one bar into B divided by हमारा टोटल एरिया, ठीक है, ए टी, तो टू जीरो वन, ठीक है। स्पेसिंग ऑफ सिक्सटीन एम बार्स की आपको पता है वही आएगी, टू जीरो वन आएगी, फॉर्मूला आपको पता है pi by four into dia का स्क्वायर, ठीक है, आपको ये फॉर्मूला पता है, तो two zero one into thousand by one zero seven eight, तो यहाँ पे क्या है वन एटी सिक्स, तो मैंने अप्रॉक्स वन एटी ले ली, ये कम ही ले लो थोड़ी सी, अगर आपको वन नाइनटी भी लेना तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, वन नाइनटी भी यहाँ पे आपका सही होगा, ठीक है। आप ये मत समझना कि यहाँ पे सब आपका गलत हो जाएगा। देखो अब वन एटी सिक्स का हमने one eighty M M centre centre ले ली, तो therefore provide sixteen M dia bars at one eighty M centre to centre at two metre below, ठीक है, यहाँ पे लिख देना, ठीक है, आपके लिए आसानी होगी जब आप रेनफोर्समेंट डिटेल्स डालोगे, ठीक है। टीचर ने जो चेक करना है वो तो अपना कर लेगा, उसको तो लग जाएगा कि टू मीटर बिलो पे कर रहा है, लेकिन जब आप रेनफोर्समेंट डालोगे ना, जब आप रेनफोर्समेंट डायग्राम ना हो तो हॉज पॉज ना हो तो आप डाल देना to at two metre below, तो यहाँ पे लिखने से कोई आपको गलत नहीं हो जाएगा, कोई भी टीचर आपको ऐसे ही नहीं करेगा, ऐसे कांटा मार दे भाई ये क्या लिखा है, ऐसा नहीं होगा। तो provide sixty M dia bar at one eighty M centre centre, क्योंकि यहाँ पे डिजाइन के हर एक के अलग अलग मेथड है, कोई कर्टेलमेंट बाद में कर देता है, वर्टिकल इन्फोर्समेंट पहले निकाल लेता है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती ना इसमें कोई ज्यादा चेक्स लगते हैं कि आप सोचोगे यार चेक्स भी लगने हैं तो हमारा ऊपर नीचे हो जाएगा, वो भी चीज नहीं है यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे देखो इसमें हमने कितनी प्रोवाइड कर दी, सोलह एम बार डाया कर दिया हमने one eighty M centre centre में, ठीक है। अब आपने ये कर दिया, अब हम ये देख लेते हैं, ठीक है। अब हम ये वाला निकाल लेते हैं वन मीटर बिलो, तो वो भी देख लेते हैं। देखो at one metre below top क्या होगी, हाफ इंटू, देखो अब आपने टू मीटर को निकाल लिया, ठीक है। अब आपने देखो ऐसे टू मीटर पे तो निकाल लिया, अब इसका कितना हो जाएगा, हाफ ही हो जाएगा। देखो यहाँ पे अगर हम ऐसे लाइन मारे तो इसका हाफ ही हो जाएगा नहीं, देखो अब ऐसे तो इतना क्या होएगा, ये सारा हाफ हो जाएगा, ठीक है। अगर आप निकालना भी चाहते हो तो यहाँ पे वन हो जाएगा, एक तरह का एक फैक्टर कट ही गया तो हाफ ही हो जाएगा इसका। तो हमने सीधा पहले ही ले लिया, हमने कहा कि यार ये क्या इतना बड़ा फॉर्मूला करना है, ठीक है। सीधा आपने वन जीरो सेवन एट का डिवाइड बाई टू कर दिया, ठीक है। अब देखो five thirty nine M square आ गया, जो कि हमारा एरिया ऑफ स्टील कितने में आएगा, one metre below the top आएगा, ठीक है। अब आपने कर दिया spacing of sixteen M dia bar, तो सिक्सटीन एम ही ले रहे हैं, आपको टेन लेना है ट्वेल्व लेना आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो spacing of sixteen M bar हमने लिया तो two zero one into thousand by five thirty nine, ठीक है। तो फाइव थर्टी नाइन हमारे टोटल एरिया था। स्पेसिंग का फॉर्मूला आपको पता है, इसको थ्री सेवेंटी टू, तो मैंने थ्री सेवेंटी टू का थ्री सेवेंटी ले दिया, ठीक है। आप थ्री फिफ्टी भी ले सकते थे, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको three fifty, three sixty, three seventy कुछ भी ले सकते हैं, थ्री फिफ्टी ले सकते हैं, थ्री हंड्रेड तक मत चले आना तो बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। वो तो इतना अच्छा भी नहीं लगा कि यार आप अप्रोक्स भी थ्री हंड्रेड तक कर रहे हो थ्री सेवेंटी का।
तो देखो अब 370 सेventy M M centre centre आपने ले दिया, तो therefore provide 16 mm dia bars at 370 mm centre centre at one metre below. तो फिर वही है रिइंफोर्समेंट के लिए। तो मतलब कि जब आपने यहाँ पे आपने डाली तो देखो 16 एम बार्स हम सारे कहीं डाल रहे हैं, यहाँ पे आपने 180 डाला और यहाँ पे आपने 370 डाल दिया, पता भी चलता है यार देखो हुप टेंशन कम होती जा रही है, यहाँ पे सबसे ज्यादा हुप टेंशन थी तो आपने सबसे ज्यादा कम स्पेसिंग थी, ठीक है। अब थोड़ी सी यहाँ पे कम हो जाएगी तो 180 होगी, ऊपर तो सबसे ज्यादा ही कम होगी हुप टेंशन तो हमारी 370 आ गया, ठीक है। तो इससे पता भी चलता है कि हम सही भी जा रहे हैं, ये नहीं कि हम गलत कर रहे हैं, तो इससे भी थोड़ा सा हमें आइडिया हो जाता है कि हम सारा कुछ सही करते हैं, ठीक है। अब ये आपका ऐसे हो गया, तो अब आगे चलते हैं। तो देखो अब आता है हमारा वर्टिकल इन्फोर्समेंट। तो अब आप पूछोगे वर्टिकल इन्फोर्समेंट क्या होता है। देखो मैं सारा कुछ जल्दी जल्दी इसलिए करवा रहा हूँ कि पहले तो मैंने आपको आराम से समझाया, उसके बाद तो ये जो लास्ट टॉपिक था देखो ये वाला जो हमने अभी प्रीवियस करा तो वो तो भाई बहुत ही ईजी था और रिपीटेड था, तो मैंने फटाफट करवा दिया। और मुझे भी पता है कि आप यूट्यूब पे ये इसलिए आते हो कि कम टाइम में ज्यादा नॉलेज मिले, तो मैंने पहले से इसलिए लिख के रखता हूँ कि पहले मैं बाय हैंड लिखता रहता था सारे साइड में, लेकिन वो बहुत लंबी वीडियो रहती थी, तो कमेंट्स आते थे कि सर आपने बहुत लंबी कर दी, समझाया अच्छा, तो मैंने क्या करा आपसे लिख के रख दिया और समझाता हूँ मैं सीधा सीधा। तो देखो अब, अब इसका क्या होता है, देखो वर्टिकल इन्फोर्समेंट का क्या मतलब है, देखो अब हमने ऐसे डाला, ठीक है। अब हम एक वॉल ले लेते हैं, ठीक है। अब ऐसे वाले बार्स तो हमने डाल दिए, ठीक है, ये तो हमने सॉरी ये एक साइड डालना था हमने, तो ये हमने एक साइड तो ऐसे डाल दी, ठीक है। अब इस पर वर्टिकल इन्फोर्समेंट तो देनी है, अब ऐसा भी तो बार आएगा ना, एक ऐसे आएगा, ठीक है, ये ऐसे बार भी तो आएगा, तो ये वाला जो हमारा बार है ये हमारी वर्टिकल इन्फोर्समेंट ही होती है, ठीक है। वी आर वर्टिकल इन्फोर्समेंट ही हमारी ये होगी, तो वो ही निकालते हैं। अब वो कैसे निकलते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखो percentage of distribution reinforcement is equal to, देखो डिस्ट्रीब्यूशन इन्फोर्समेंट हमारे यहाँ पे क्या आ गई, zero point three minus zero point one bracket में T minus hundred by three fifty percentage, ठीक है। इस इतनी परसेंटेज होती है और ये थंब रूल है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, थंब रूल है, ठीक है। क्यों थंब रूल है मैं आपको बताता हूँ। देखो जो हमारी ना हंड्रेड से लेके फोर फिफ्टी एम एम थिकनेस तक ना, उसके बीच बीच में हमारा क्या होता है, जीरो पॉइंट थ्री परसेंट से लेके जीरो पॉइंट टू परसेंट तक के बीच बीच में होता है, ठीक है। तो उससे हमारा ये थंब रूल बना है, ठीक है, उससे हमारा थंब रूल बना है कि हमारा कोड कहता है I S three three seven zero ही कहता है कि हमारे जो रिइंफोर्समेंट जब हमारी थिकनेस, थिकनेस ऑफ वॉल जो हमारी हंड्रेड एम एम से लेके फोर फिफ्टी एम एम के बीच में होती है, तो हमारी जीरो पॉइंट थ्री परसेंट रिइंफोर्समेंट से लेके जीरो पॉइंट टू रिइंफोर्समेंट के बीच में रहनी चाहिए। तो हमें पता है हमारी थिकनेस और इससे ज़्यादा कभी होएगी ही नहीं, फोर फिफ्टी आपको डिजाइन में कभी नहीं आएगी, ना ही हंड्रेड से कम तो हो ही सकती कि वन फिफ्टी तो हमारी क्राइटेरिया ही है, तो उसके लिए ये वाला आ जाता है, ठीक है। तो zero point three minus zero point one bracket में T minus hundred by three fifty percentage. और आप ये हर एक में देखोगे फॉर्मूला, ये नहीं कि सिर्फ यहीं पे ये सीमित रह जाएगा, आगे वाले डिजाइन पे भी आप देखोगे जो हमारे Rigid Base में आएगा और जो हमारे तीनों मेथड्स आते हैं। देखो T minus hundred divide by three fifty, तो सिर्फ यहाँ पर टी की वैल्यू डालनी है, टी की हमारी वन फिफ्टी वैल्यू डल जाएगी, ठीक है, वन फिफ्टी हमारी थिकनेस थी, तो यहाँ से zero point two nine percent निकला है। देखो जीरो पॉइंट थ्री परसेंट भी कितना पास है, लेकिन आप जीरो पॉइंट थ्री परसेंट नहीं लोगे यहाँ पे, यहाँ पे zero point two nine percent ही लेना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा। तो उसके बाद आपका क्या आएगा, देखो एरिया ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बार्स। तो एरिया ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बार्स क्या होता है, देखो zero point two nine percent of area of concrete, ठीक है, मतलब कि पूरा आपका एरिया कितना, तो टी इंटू बी, तो देखो थिकनेस ठीक है, वन फिफ्टी हमारे और हमारा बी इन टू में हो जाएगा, ठीक है, थाउजेंड जो हमारा होता है। तो यहाँ से आपको पता जाएगा फोर थर्टी फाइव की हमारे यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन इन्फोर्समेंट डलेगी, जो कि हमारी वर्टिकल इन्फोर्समेंट, तो ये हमारी ऐसे डलेगा four thirty five M M square में, ठीक है, एरिया उसका। देखो using ten M M dia bar, अब मैंने यहाँ पे टेन ले लिया, ठीक है, तो आपको ये ना लगे कि सिर्फ सोलह भी लेके चल रहा हूँ या फिर सिर्फ दस पे लेके चल रहा हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ले लिया टेन एम एम। आप यहाँ पे ट्वेल्व भी ले सकते थे, ठीक है, एट भी ले सकते थे, सिक्सटीन भी ले सकते थे, ट्वेंटी भी ले सकते थे, कुछ भी ले सकते थे। तो using ten M M dia bar, ten M M dia bars का आपका क्या आता है, सेवेंटी एट पॉइंट फाइव आ जाता है, ठीक है, सेवेंटी एट पॉइंट फाइव आपका एरिया ऑफ वन बार आ जाएगा। तो स्पेसिंग आपको, आपको पता है फॉर्मूला, फिर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, अगर आप भूल गए हो तो, वैसे तो भूले नहीं होगा क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, सिर्फ ट्वेंटी फाइव मिनट्स ही हुआ अभी। तो यहाँ पे डिवाइडेड बाय टोटल एरिया, तो ए टी, तो यहाँ पे हमने फोर थर्टी फाइव निकाला था, देखो फोर थर्टी फाइव से यहाँ पे स्पेसिंग हमारी one eighty M centre centre हमने ले दी, ये सीधा अप्रॉक्स ही ले दिया हमने, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बाकी चीजें नहीं लिख रहा बार बार, तो सीधा हमने one eighty M centre centre ले दी, ठीक है, वन एटी एम हमारी ऐसे आ गई। तो therefore provide ten M dia bars at one eighty M central centre, तो हमारे वर्टिकल इन्फोर्समेंट में हमारे क्या डलेंगे, टेन एम एम बार्स डलेंगे और वन एटी एम इनकी सेंट्रल सेंटर रिइंफोर्समेंट होगी। तो इसकी रिइंफोर्समेंट होगी। अब सिर्फ एक चीज रह गई, देखो मैंने साइड में सारा कुछ आपको समझा दिया, ठीक है, यार ये ऐसे होना, यार ये ऐसे होना, लेकिन अब इसकी बेस स्लैब भी तो रहती है। मैंने कहा था रिंग बीम की तरह डिजाइन ही होगा, इसकी बेस स्लैब भी हमें डिजाइन करनी पड़ेगी। तो हम इसके बाद क्या करते हैं, अपनी बेस स्लैब की डिजाइनिंग करते हैं। तो देखो ये आ गया हमारा डिजाइन ऑफ बेस और फ्लोर स्लैब, तो वही एक ही चीज है, बेस या फ्लोर स्लैब। तो अब आपको एक चीज मैं इसमें बता दूं डिजाइन शुरू करने से पहले, तुम्हारी बेस स्लैब होती है ना, इसकी कुछ भी थिकनेस होगी, ठीक है, आप जो भी ले सकते हो। हमने वन फिफ्टी एम एम लिया है, आप वन एटी ले सकते हो, वन नाइनटी ले सकते हो, टू हंड्रेड ले सकते हो, लेकिन अब मैं इसमें बताता हूँ, इसमें ईच फेस पे डलती है, ठीक है, रेनफोर्समेंट आपकी एक ऐसे डलेगी, एक ऐसे, मतलब कि एक ऐसे ऑन ईच फेस है, मतलब ठीक है, ऊपर भी, टॉप पर भी और बॉटम पर भी, ठीक है। अब इसके दो फेस पे हमारी रिइंफोर्समेंट डलेगी। तो देखो अडॉप्ट थिकनेस हमने वन फिफ्टी एम एम इसकी थिकनेस अडॉप्ट कर ली, वन फिफ्टी एम एम हमने इसकी थिकनेस अडॉप्ट कर ली। मिनिमम एरिया ऑफ रेनफोर्समेंट हमारी क्या है, zero point three percent of total area, ठीक है, टोटल हमारी कंक्रीट एरिया, ठीक है, टोटल कंक्रीट एरिया, तो zero point three percent of one fifty into thousand by hundred हमारा क्या है परसेंटेज का, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री परसेंट है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मैं यहाँ पे लिखना शायद भूल गया, तो जीरो पॉइंट थ्री परसेंट, तो zero point three percent into one fifty into thousand by hundred, यहाँ पे टी इंटू बी ऐसे है। फोर फिफ्टी एम स्क्वायर आ गई। तो मैंने कहा था कि ईच फेस पे होना, दोनों फेस पे तो इक्वली डिवाइड हो जाती है एरिया। तो देखो area of reinforcement on each face क्या आएगी फोर फिफ्टी बाई टू, तो जो कि हमारी वैल्यू आएगी two two five M M square, ठीक है। ये हमारा एरिया आ गया एक फेस पर, तो एक फेस पर हमारा जो एक फेस है ये उसकी area two two five M M square आ गई। Using eight M dia bars, ठीक है। अब मैंने सिक्सटीन से टेन आया था, फिर टेन से अब एट पे भी आ गया। तो मैं सब आपको बताना, यही सिर्फ मेरी ये टेक्निक होती है कि आपको एक ही क्वेश्चन में सब पता चल जाए, ठीक है। वेरिएशन रहे, ये नहीं कि हर कहीं मैं सोलह ही ले रहा हूँ, सोलह ही ले रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे भी सोलह, यहाँ पे भी सोलह, यहाँ पे भी सोलह, तो वो चीज नहीं मैं चाहता। तो हर एक हमारी वेरिएशन रहती है, तो इसी बात से हमारा ये चैनल भी चल रहा है अभी तक। तो देखो using eight M dia bars spacing, अब एट एम डाया बार्स की हमारी फिफ्टी एम स्क्वायर रहती है, फिफ्टी पॉइंट कुछ होती है, तो हमने फिफ्टी ले ली, तो fifty M square equal to fifty into thousand by two two five spacing of formula मैंने बहुत बार डिस्कस कर दिया, फिर भी चलो लिख देता हूँ, area of one bar into B by area of total steel. तो यहाँ पे हमारी टू टू फाइव आती है, हमारी यहाँ पे एरिया ऑफ ईच फेस पे लेके चलना है, ठीक है। स्पेसिंग हमारी ऐसी होगी, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि आप टोटल एरिया ले दो यहाँ पे, ये नहीं टोटल एरिया मत लेना, तुम्हारी टू टू फाइव लेना, तो fifteen two thousand by two two five equal to two two two, ठीक है। अब देखो ट्रिपल टू हमारे यहाँ पे वैल्यू है दो सौ बाईस आ गई, तो मैंने इसको दो सौ ले दिया, ठीक है। Two hundred M M centre centre हमारी स्पेसिंग आ गई एट एम डाया बार्स की, कहाँ पे, बेस स्लैब में, ठीक है, ये हमारी बेस स्लैब पे। तो therefore provide eight M M dia bars at two hundred M M centre centre on both ways, तो वही है कि टॉप और बॉटम पे, ठीक है, टॉप एंड बॉटम पे दोनों पे हमें हमने एट एम एम डाया बार्स की दो सौ एम एम सेंटर सेंटर हमने सारी स्पेसिंग कर दी है विद एनफोर्समेंट, ठीक है। तो हमने सारी ऐसे कर दिया। तो सिर्फ एक चीज रहती है, क्या रहती है ऑल्सो ये सारी कुछ चीजें प्रोवाइड करनी होती है, ठीक है। अगले में हम जब करेंगे ना Rigid Base में हमारे क्या होता है, यहाँ पे हॉन्च भी प्रोवाइड करे जाते हैं, तो वो भी ऐसी डिजाइन होते हैं। देखो इनमें हमें ये नहीं होना, इनमें हमें सिर्फ प्रोवाइड कर देना सीधा, कैसे, तो also provide a free board of 150 mm, तो ये हॉन्च अलग चीज है, फ्री बोर्ड अलग है। तो फ्री बोर्ड देखो provide a free board of 150 mm, ये मैं अभी आपको रेनफोर्समेंट में समझाता हूँ। यहाँ पे अगर मैं आपको समझाऊँ ना तो शायद आपको अच्छे से ना समझाए, तो हम देखते हैं रेनफोर्समेंट डिटेल्स। तो देखो ये आ गई हमारी रेनफोर्समेंट डिटेल। तो देखो सबसे पहले आपको फ्री बोर्ड ही बताता हूँ। देखो फ्री बोर्ड पता है क्या होता है, कैसे, ऐसे समझो एक आपकी पूरी टैंक है, ठीक है, ये आप कैसे टैंक है, पूरा क्लोज टैंक कह रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे अभी डेप्थ ऑफ वाटर आपकी तो थ्री मीटर रहती है, ठीक है। तो इसके और इसके बीच में ना जो ढक्कन होता है ना, और इसके बीच में ना आपको एक फ्री बोर्ड मतलब स्पेस छोड़नी पड़ती है। कभी समझो कभी ऐसा ना हो लेकिन कभी कोई टंकी में गिर जाए, मतलब वाटर टैंक में गिर जाए, तो उसके लिए सांस लेने के लिए यहाँ पे थोड़ी सी जगह बचेगी, जो कि हमारे वन फिफ्टी एमएम की हमारे यहाँ पे जगह होगी। तो शायद वो ऊपर आ जाए, स्विमिंग आती हो तो ऊपर आ जाएगा, तो यहाँ पे सांस ले सकता है हल्की सी, या फिर बाकी भी और भी बहुत रीजन होते हैं, ठीक है। ये आपको सबसे वैलिड रीजन बता रहा हूँ मैं आपको। देखो ये हमारा तो ये वाली जो एरिया होती है ना, ये हमारी सारी फ्री बोर्ड होती है, तो हम वन फिफ्टी एमएम या फिर टू हंड्रेड एमएम इतने में प्रोवाइड करते हैं, कोई ज्यादा नहीं करते। तो हमारी वन फिफ्टी एमएम की हमारी फ्री बोर्ड हमारे यहाँ पे प्रोवाइड करा जाता है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, देखो ये हमारा ढक्कन हो जाएगा, ठीक है, और उस पर यहाँ पे वन फिफ्टी एमएम फ्री बोर्ड, ये हाइट हमारी पूरी थ्री मीटर्स है, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखी हुई है देखो आप थ्री थाउजेंड एम एम, ठीक है। अब आपने लिखी हुई है, अब देखो आप सारे एनफोर्समेंट में आपको समझाता भी हूँ एक एक करके, पहले हम सारी एक साथ ले आते हैं। तो देखो सबसे पहले हमने करी थी मैक्सिमम हुप टेंशन, जो कि हमारी हाइट थी थ्री मीटर्स पे, ठीक है। उस पर हमने क्या करी थी, provide sixteen M dia hoops at one twenty M centre to centre, ठीक है। हमने ऐसे one twenty M centre centre हमने सिक्सटीन एम लिए थे। तो देखो यहाँ पे मैंने वही प्रोवाइड करवा दिया आपको। देखो मैंने ऐसे मतलब कि ऐसे कर दिया, आपको यहाँ पे मेंशन करना तो आप कर सकते हो कि ये हमारा वन मीटर है, ये हमारा टू मीटर हो जाएगा, यहाँ से हमारा थ्री। मैंने नहीं करा ताकि ज्यादा हौच पोच ना हो। तो देखो मैंने यहाँ पे मेंशन देखो कैसे कितनी अच्छी तरह से आपको समझाया है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना क्लोजली हुआ हुआ है। क्लोजली इसलिए हुआ हुआ क्योंकि वन ट्वेंटी एमएम लिया हुआ है, कंपेरिजन दिखाना है, क्योंकि हमने सबसे ऊपर लिया थ्री सेवेंटी और सबसे नीचे वन ट्वेंटी। अब आपको सिंपली स्पेसिंग दिखा दोगे, देखो ये स्पेसिंग आप देख सकते हो, दोनों साइड मैंने वैसे ही करी, ये नहीं कि एक साइड करी, क्योंकि ऐसे पूरा सर्कुलर आएगा ना ये, तो आप ये ध्यान रखना है, थोड़ी कॉमन सेंस है। तो देखो अब आपको ऐसे करना है डिजाइन, देखो इस पे ही टीचर्स आपके नंबर काट सकते हैं कि भाई यार यहाँ पे थ्री सेवेंटी, यहाँ पे तूने उतनी स्टील दिखा दी, यहाँ पे उतना। तो आप देख सकते हैं स्टील डाया बार हमारे one twenty M centre centre में कितनी क्लोजली है, ठीक है, ऐसे। अब ये हमारे थ्री मीटर्स पे थे, टू मीटर्स हमारी one eighty M centre centre आई थी, वो भी मैं आपको दिखाया। तो ये देखो at two metre below one eighty M centre centre sixty M dia bars की, ठीक है। तो वो आपने हमने यहाँ पे दिखा दी, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे सिक्सटी एम डाया बार्स One eighty mm centre centre. तो आप यहाँ पे मेंशन भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से ये पूरा थ्री है, ये हमारा ऐसे टू हो जाएगा, या फिर ये हमारा वन, या फिर आप यहाँ पे सिंपल लिख सकते हो one metre one metre one metre, ठीक है, आप ऐसे भी लिख सकते हो। और हमारा थ्री सेवेंटी वाला आ गया तो वो भी दिखा देखो एट वन मीटर बिलो, तो वन मीटर बिलो देखो यहाँ से हम वन मीटर बिलो, तो यहाँ से इतनी इन्फोर्समेंट हमारी कितने पे आएगी, three seventy M M centre to centre, ठीक है, थ्री सेवेंटी एम हमारे सेंटर टू सेंटर ये आ गई। और हमारी अब क्या रहेगी वर्टिकल इन्फोर्समेंट, तो ये भी आपको दिखा देता हूँ। तो देखो ये हमने वर्टिकल इन्फोर्समेंट निकाली थी, तो देखो ये हमारी क्या थी, provide ten M dia bars at one eighty M centre to centre, तो ये हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया। अब सारा कुछ यहीं पे मेंशन कर दिया फिर भी गलत है। वैसे ये सारी चीज ऐसे राउंड हो रही है, लेकिन ये नहीं कि आप सब कहीं दिखाते रहो, ठीक है। तो हमने एक तरफ हमने हमने अपनी हुप रेनफोर्समेंट दिखा दी और एक तरफ हमने दिखा दी अपनी वर्टिकल रेनफोर्समेंट, तो ऐसे हमारी ये वर्टिकल रेनफोर्समेंट आ गई। और अब इसके बाद देखते हैं हमारी बेस स्लैब। तो बेस स्लैब पे भी हमने जैसे कैसे निकाली थी हमने, देखो बेस स्लैब पे हमने कहा provide eight M dia bars at two hundred M centre to centre both ways, ठीक है। तो आप देख सकते हो बोथ वेज पे, मतलब कि टॉप पर भी हमारी बॉटम पर भी, यहाँ पे देखो मैंने अच्छे से मेंशन करा हो। तो ये आपको बहुत ही छोटी छोटी माइनर डिटेल्स है, लेकिन आपको अच्छे से मेंशन करनी होती है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज और बताऊँ ना, तो इसमें भी ना ऐसे डॉटेड लाइन्स ना, ऐसे मतलब सॉरी डॉट डॉट ऐसे ना हम दिखाते हैं, ये ऐसे ऐसे हम डॉट डॉट दिखाते हैं ताकि हमें इसमें पता चलता है हमने यहाँ पे मटेरियल डाला, मतलब ये कंक्रीट एरिया है, ये वाला हमारे कंक्रीट एरिया है, ठीक है। ये हमारे यहाँ पे क्या आती है, हमारे यहाँ पे कवर आते हैं, ठीक है, ये हमारा कंक्रीट कवर है ना, तो ये वाली चीज हमारी कंक्रीट कवर होती है। देखो मैंने अच्छे से इमेज बनाई है ताकि आपको पता चले कि ये हमारा Flexible Base है, तो Flexible Base है। जब हमारा रिजिड आएगा तो मैं ये सिंपल सीधा दिखा दूंगा ताकि आपको डिफरेंस भी होए फ्लेक्सिबल और Rigid Base में। तो ये हमारा पूरा Circular Water Tank का हमारा डिजाइन है, पूरी रेनफोर्समेंट है। तो देखो ये था हमारा आज का lecture design of water tank, जिसमें हमने करा था circular tank with a flexible joint between floor and wall. तो मेरे ख्याल से आपको अच्छे से समझ आएगा, ज्यादा वीडियो लंबी नहीं बनी होगी, अप्रॉक्स 25 टू 30 मिनट्स की होगी। तो अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और बाकी की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Civil Inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.